Hello friends, welcome to our YouTube channel TAIYARI EXAM KI। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 11th Biology से अध्याय 12 है यहाँ पे खनिज पोषण। तो इसमें हम लोग NCERT book से परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर देखने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे वीडियोज के अपडेट्स सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, हम यहाँ पे आ चुके हैं। अध्याय 12 है खनिज पोषण, परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। तो ये कोई पॉइंट बाइज पॉइंट लिखा गया है, ठीक है। जूलियस सैकस जो कि 1860 में एक प्रमुख जर्मन पादपविद ने सर्वप्रथम यह प्रदर्शित किया कि पादपों को मृदा की अनुपस्थिति में पोषक विलयन के घोल में वयस्क अवस्था तक उगाया जा सकता है। आगे का पॉइंट है यहाँ पे, पादपों को पोषक विलयन के घोल में उगाने की यह तकनीक जल संवर्धन के नाम से जानी जाती है। आगे यहाँ पे नोट दिया गया है, पादप की आदर्श वृद्धि के लिए पोषक विलयन को प्रचुर वायु प्रचुर वायुवीय यानी कि एरेटेड रखा जा रखा जाए, ठीक है। आगे यहाँ पे तथ्यों के अनुसार अभी तक खोजे गए 105 खनिज तत्वों में से 60 से अधिक तत्व विभिन्न पौधों में पाए गए हैं। अगला पॉइंट है यहाँ पे, पौधों में खनिज की न्यूनतम सांद्रता टेन के पावर माइनस एट ग्राम पर एम एल को भी प्राप्त करने की तकनीक आज उपलब्ध है, ठीक है। आगे का पॉइंट है यहाँ पे बृहत पोषक। तो बृहत पोषक के बारे में कुछ बताना है। तो बृहत पोषकों को सामान्यतः पादप के शुष्क पदार्थ का 1 से 10 मिलीग्राम पर लीटर की सांद्रता से विद्यमान होना चाहिए। इस श्रेणी में आने वाले तत्व हैं carbon, hydrogen, oxygen, phosphorus, sulphur, potassium, calcium और मैग्नीशियम। इनमें से कार्बन, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन मुख्यतया CO2 एवं H2O से प्राप्त होते हैं, जबकि दूसरे मृदा से खनिज के रूप में अवशोषित किए जाते हैं। आगे का यहाँ पे पॉइंट है सूक्ष्म पोषक। सूक्ष्म पोषकों अथवा लेशमात्रिक तत्वों की अनिवार्यता अत्यंत सूक्ष्म मात्रा में होती है। 0.1 मिलीग्राम, इसे मिलीग्राम भी आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। मिलीग्राम पर लीटर शुष्क भार के बराबर या उससे कम।
इनके अंतर्गत लौह, मैग्नीज मैग्नीज, तांबा, मोलिब्डेनम, जिंक, बोरोन, क्लोरीन और निकिल सम्मिलित हैं। आगे की बात करें हम लोग, उच्च श्रेणी के पौधों के लिए अनिवार्य तत्वों के नाम लिखें तो उत्तर हो जाएगा उच्च श्रेणी के पौधों के लिए अनिवार्य तत्वों के नाम निम्नलिखित हैं, जैसे कि सोडियम, सिलिकॉन, कोबाल्ट तथा सिलीनियम। ओके, अब बात करें हम लोग नाइट्रोजन की, तो इस तत्व की अनिवार्यता पौधों में सर्वाधिक मात्रा में होती है। इसका अवशोषण मुख्यतः एन ओ माइनस थ्री के रूप में होता है। ओके, फास्फोरस, पादपों द्वारा फास्फोरस मृदा से फास्फेट आयनों H two P O minus four अथवा H P O two minus four के रूप में अवशोषित किया जाता है। ठीक है, आगे का बात करें हम लोग पोटेशियम, पादपों द्वारा इसका उपयोग पोटेशियम आयन यानी कि के धनायन के रूप में होता है। आगे की बात करें यहाँ पे कैल्शियम की, तो पादप कैल्शियम को मृदा से कैल्शियम आयनों यानी कि ए एक पावर टू प्लस के रूप में अवशोषित करते हैं। ठीक है, मैग्नीशियम की बात करें तो यह पादपों द्वारा द्वियोजी मैग्नीशियम यानी कि M G two plus ion के रूप में अवशोषित होता है। ठीक है, बात करते हैं हम लोग गंधक की, तो गंधक पादप गंधक को सल्फेट यानी कि S O two minus four के रूप में लेता है। यह सिस्टीन व मेथियोनिन नामक अमीनो अम्लों में पाया जाता है तथा अनेक विटामिनों, थायमीन, बायोटिन कोएंजाइम ए एवं फेरेडॉक्सिन का मुख्य संघटक है। आगे है यहाँ पे लोहा, तो पादप लोहा को फेरिक आयन यानी कि एफ ई थ्री प्लस के रूप में लेता है। पौधों को इसकी अनिवार्यता किसी अन्य सूक्ष्म मात्रिक तत्व की अपेक्षा अधिक मात्रा में होती है। किसकी? तो लोहा की। बात करते हैं मैग्नीज की, तो यह मैग्नस आयन यानी कि एम एन टू प्लस के रूप में अवशोषित किया जाता है। यह प्रकाश संश्लेषण, श्वसन तथा नाइट्रोजन उपापचय के अनेक एंजाइमों को सक्रिय कर देता है। अब बात आती है जिंक की, तो पादप जिंक को zinc Z N two plus ion के रूप में लेते हैं। यह विविध एंजाइमों को विशेषतः कार्बोक्सिलेस को सक्रिय करता है। इसकी अनिवार्यता ऑक्सीन संश्लेषण में भी होती है।
अब है यहाँ पे तांबा, तो यह क्यूप्रिक आयन यानी कि सी you two plus के रूप में अवशोषित होता है। यह पादपों के समग्र उपापचय के लिए अनिवार्य होता है। आगे है अब बोरोन, तो यह B O three minus three अथवा B four O two minus seven आयनों के रूप में अवशोषित होता है। इसकी अनिवार्यता सी ए टू प्लस को ग्रहण तथा उपयोग करने, झिल्ली की कार्यशीलता व पराग अंकुरण, कोशिका दीर्घीकरण, कोशिका विभेदन एवं कार्बोहाइड्रेट के स्थानांतरण में होती है। ठीक है, अब बात करें हम लोग मॉलीब्लड मॉलीब्डेनम मॉलीब्लेडेनम का बात करें हम लोग तो पादप इसे मॉलीब्लेड तो पादप इसे मॉलीब्लेडेट आयन यानी कि M O O two plus two के रूप में लेते हैं। यह नाइट्रोजन उपापचयी के अनेक एंजाइमों जैसे कि नाइट्रोजिनेस और नाइट्रेट रिडक्टेस तथा कई अन्य एंजाइमों का घटक है। ओके, अब बात करें हम लोग क्लोरीन की, तो इसे क्लोराइड एनायन यानी कि सी वन माइनस के रूप में अवशोषित किया जाता है। पोटेशियम यानी कि के प्लस एवं सोडियम यानी कि एन ए की पावर प्लस है, ठीक है, यानी कि जैसे धनायन के साथ मिलकर यह कोशिकाओं में विलेय की सांद्रता तथा एनायन केटायन संतुलन के निर्धारण करने में सहायता प्रदान करती है। आगे का पॉइंट है, अनिवार्य तत्वों की वह सांद्रता जिससे कम होने पर पादपों की वृद्धि अवरुद्ध होती है, वह क्रांतिक सांद्रता कहलाती है। इसलिए क्रांतिक सांद्रता के कम होने पर तत्व भिन्न हो जाता है, ठीक है। आगे का पॉइंट है, पत्तियों के क्लोरोफिल के ह्रास यानी कि एक तरह से हानि से पीलापन आना क्लोरोसिस कहलाता है। ये बात आपको याद रखनी है। ये लक्षण N K M G S F E M N Z N और एम ओ की कमी से होते हैं और ये भी भी आई है, ठीक है। आगे का पॉइंट फिर से आता है, C A M G C U और के की कमी से नेक्रोसिस या ऊतकों या मुख्य रूप से पत्तियों की मृत्यु होती है। कैल्शियम, मैग्नीशियम, क्यूप्रिक और के से पोटेशियम हो गया, ठीक है। तो ये सब की कमी से नेक्रोसिस या ऊतकों या मुख्य रूप से पत्तियों की मृत्यु होती है और ये बात आपको याद रखनी है। आगे का पॉइंट है, किसी खनिज आयन की वह सांद्रता जो ऊतकों के शुष्क भार में दस प्रतिशत की कमी करे उसे आविष माना गया है, ठीक है।
यहाँ पे है एपोप्लास्ट में आयनों की निष्क्रिय गति साधारणतः आयन चैनलों के द्वारा होती है, जो कि ट्रांस झिल्ली प्रोटीन होते हैं और चयनात्मक छिद्रों का कार्य करते हैं। फिर यहाँ पे आगे का पॉइंट आता है, आयनों की गति को प्रायः अभिवाह यानी कि फ्लक्स कहते हैं। कोशिका के अंदर की गति को अंतर्वाह यानी कि इनफ्लक्स और बाहर की गति को बहिर्वाह यानी कि इफ्लक्स कहते हैं। ये बात आपको याद रखनी है। आगे है यहाँ पे पादपों में रेडियो समस्थानिक यानी कि रेडियो टोप के प्रयोग से भी यह प्रमाणित किया गया कि खनिज तत्व पादपों में दारू के माध्यम से परिवहित किए जाते हैं। ठीक है, आगे है यहाँ पे नाइट्रोजन एमिनो अम्लों, प्रोटीन, न्यूक्लिक अम्लों, वृद्धि नियंत्रकों, पर्णहरितों एवं बहुतायत विटामिनों का संघटक है। आगे है नाइट्रोजन में दो नाइट्रोजन परमाणु शक्तिशाली त्रिसहसंयोजी आबंध से जुड़े रहते हैं। ऐसे थ्री बॉन्ड हो गया और एन, ठीक है, एन है थ्री बॉन्ड एन, ठीक है। नाइट्रोजन एन टू के अमोनिया में बदलने की प्रक्रिया को नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहते हैं। ध्यान देंगे कि नाइट्रोजन एन टू के अमोनिया में बदलने की प्रक्रिया को नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहते हैं। देखिए यहाँ पे नोट दिया गया है, प्रकृति में बिजली चमकने से और पराबैंगनी विकिरणों के द्वारा नाइट्रोजन को नाइट्रोजन ऑक्साइड यानी कि N O two, N O two और N O two, sorry N O two, N O two, N two O में बदलने के लिए ऊर्जा प्राप्त होती है। ठीक है, आगे है अमोनिया पहले नाइट्रोसोमोनास और या नाइट्रोकोकस जीवाणु द्वारा नाइट्राइट में बदल दी जाती है। फिर पॉइंट है नाइट्राइट नाइट्रोबैक्टर जीवाणु की मदद से नाइट्रेट में बदल दिया जाता है। ये प्रतिक्रियाएं नाइट्रीकरण कहलाती है। ये नाइट्रीफाइंग जीवाणु रसायन पोषी होते हैं। आगे है यहाँ पे जीवित प्राणियों द्वारा नाइट्रोजन का अमोनिया में अपचयन जैविक नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहलाता है। आगे है यहाँ पे नाइट्रोजन स्थिरीकारक सूक्ष्मजीव स्वतंत्र या सहजीवी जीवन यापन करने वाले हो सकते हैं। उदाहरण के लिए स्वतंत्र जीवी नाइट्रोजन स्थितिकारक ऑक्सी सूक्ष्मजीव है।
फिर है एजेटोबैक्टर और विजरिनिकिया, जबकि रोडोस्पाइरिलम अऑक्सी है और बैसिलस स्वतंत्र जीवी है। इसके साथ ही कई नील हरित जीवाणु जैसे कि एनाबीना, नोस्टोक भी स्वतंत्र जीवी नाइट्रोजन स्थिरीकारक हैं। आगे का पॉइंट है यहाँ पे राइजोबियम और फ्रैंकिया दोनों ही मृदा में स्वतंत्र जीवी है, लेकिन सहजीवी के रूप में वातावरणीय नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं। फिर आगे का पॉइंट आता है, पुष्पन से पहले किसी सामान्य दाल के एक पौधे को जड़ से उखाड़ने पर पाया जाता है कि जड़ों पर लगभग गोलाकार आव गोलाकार अतिवृद्धियाँ दिखाई पड़ता है। ये ग्रंथिकाएं हैं। यदि आप इन्हें काटेंगे तो पाएंगे कि केंद्र भाग में ये लाल या गुलाबी रंग की है। यह रंग क्या हो जाएगा? तो यह रंग लेगहेमोग्लोबिन की वजह से होता है। किससे? लेगहेमोग्लोबिन की वजह से। आइए अब हम लोग आगे चलते हैं। नाइट्रोजन स्थिरीकरण का प्रथम अस्थायी उत्पाद है। इसका समीकरण इस प्रकार है, ध्यान देंगे, कीटो ग्लूटेरिक अम्ल N H four N A D P H और glutamate dehydrogenase glutamate H two O N A D P. ठीक है, आगे है जो कि लास्ट पॉइंट है, कुछ पौधे जैसे सोयाबीन को ग्रंथिकाएं बाष्पोत्सर्जन प्रवाह के साथ स्थिर नाइट्रोजन को यूरिड्स के रूप में भेज देती है। इन यौगिकों में भी कार्बन की अपेक्षा नाइट्रोजन का अनुपात अधिक होता है। ठीक है, तो ये परीक्षा उपयोगी कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न समाप्त हो गया। मिलते हैं इसके अगले वीडियो में प्रश्न उत्तर के साथ। ठीक है, अगर आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आप लोग टेलीग्राम चैनल TAIYARI EXAM KI 11th ग्रुप ज्वाइन नहीं किए हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ और नोट्स और वीडियो लिंक मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, thank you so much.